सोमवार के दिन शिवजी को अर्गे देने से सभी तरह की मनो कामनाएं जल्द पूरी हो जाती हैं। इसके अलावा मानसिक शान्ती भी मिलती है। हिंदु धर्म की मान्याताओं के अनुसार हर एक तिथी और वार का विशेश महत्व होता है। हिंदु धर्म में हर एक दिन किसी न किसी देवी देवता का जरूर समर्पित होता है। वार के अनुसार ही उस दिन विशेश पूजा आराधना की जाती है। सोमवार का दिन भगवान शिव को संपर्ती होता है। सोमवार के दिन भगवान भोले नाथ की विशेश रूप से पूजा करने का महत्व होता है। ऐसी मान्यता है सोमवार के दिन भोले नाथ की पूजा अर्चना करने पर व्यक्ति को सभी तरह के संकटों से मुक्ति मिल जात मान्यता है कि ऐसा करने से घर में हमेशा सुख सम्रिध्धि बनी रहती है। भोले नात जल्द प्रसन्न होकर अपने भक्तों का सुख सम्रिध्ध का आशीरवात देते हैं। को अर्ग्य देने से सभी तरह की मनो कामनाएं जल्द पूरी हो जाती है। इसके अलावा मान्सिक शान्ती भी मिलती है। बुधवार को शिवलिंग पर जल चड़ाने के लाब, धार्मिक मान्यताओं के अनुसार, बुधवार के दिन शिवलिंग पर जल चड़ाने से विवाह में आने वाली अडचने दूर होती है। वहीं वैवाहिक जीवन जीने वाले लोगों का जीवन सुख और शान्ती से बीटता है। शिवलिंग पर जल चड़ाता है, उसको वैवाहिक जीवन में खुशियां प्राप्ती होती है और घर में होने वाले क्लेश से छुटकारा मिलता है। शनिवार के दिन जल चड़ाने के लाब, शिव पुरान के अनुसार, शनिवार के दिन जो भक्त भगवान शिव को एक लोटा जल चड़ाता है, उसे अकाल मृत्यू के भय से छुटकारा मिल जाता है। रविवार के दिन जल चड़ाने के फायदे, रविवार के दिन जो शिव भक्त शिवलिंग पर जल चड़ाता है, भगवान शिव उसके उपर बहुत ही प्रसन्न होते हैं, और इसके अलावा माता लक्षमी की विशेश कृपा मिलती और घर में धन की कोई कमी नहीं रहती है आफ एकजे लगार के लंगो दो सकते हैं, squ çev Там‡पै को अल च में डफ़ाने के खायदे हैं, यड कर लक्या नहीं हैं, जो च और में जो दो एक, कर दो सकते हैं, यड लगवां выход Lazar從 4 वियं में एक रस एकुलिवा रहाने को भंवें, चक्रुजमी रहांएं को जो सकते हैं